नमस्कार दोस्तों, Shiv prakash classes में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, कार्य और समय का आज तीसरी क्लास है। आज हम लोग इसका टाइप सेवन देखेंगे। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। बारह पुरुष तथा सोलह बच्चे किसी कार्य को पाँच दिन में कर सकते हैं तथा तेरह पुरुष एवं चौबीस बच्चे उसी, उसे चार दिन में पूरा कर सकते हैं। तो सात पुरुष एवं दस बच्चों को वही कार्य करने में कितना समय लगेगा? तो यहाँ पर आप पहले पुरुष, कितने पुरुष कितने बच्चे के बराबर हैं, पहले इसको ज्ञात करेंगे, फिर आगे सवाल को सॉल्व करेंगे। चलिए प्रश्न के अनुसार पहले हल करते हैं। बारह पुरुष, पुरुष को पी से लिखते हैं और दस, सोलह बच्चे, सोलह बच्चे यानी चिल्ड्रेन को सी, सी दिखा रहे हैं। उसके बाद किसी कार्य को पाँच दिन में कर ले रहे हैं, पाँच इक्वल टू तेरह पुरुष एवं चौबीस बच्चे उसे चार दिन में पूरा कर सकते हैं। अब यहाँ पर पाँच को अंदर गुणा करते हैं, बारह पंचे साठ, सोलह पंचे अस्सी इक्वल टू तेरह चौक बावन, चार चौक सोलह और चार दूनी आठ एक नौ। अब यहाँ पर पुरुष को एक तरफ और बच्चे को एक तरफ ले जाएँगे, तो साठ में से बावन गए, आठ, आठ पी, और इधर ले आएँगे तो छियानवे में से अस्सी गए, सोलह सी। तो यहाँ पर एक पी बराबर हो जाएगा दो सी, यानी एक पुरुष दो चिल्ड्रन के बराबर होगा। अब इसमें पूछा क्या है, सात पुरुष एवं दस बच्चों को वही कार्य करने में कितना समय लगेगा। तो यहाँ पर आप चाहे इसको पूरा ले लीजिए चाहे इसको, और आप यहाँ पर बराबर कर दिए सात पुरुष प्लस दस चिल्ड्रेन, मानते हैं यक्स दिन में काम करेंगे। यहाँ पर पहला वाला ले लीजिए, बारह पुरुष और सोलह बच्चे पाँच दिन में कार्य को कर रहे हैं। अब यहाँ पर आप चाहे तो पुरुष को चिल्ड्रेन में बदल दीजिए बच्चे में, या तो बच्चे को पुरुष में बदल दीजिए। तो हम पुरुष को बच्चे में बदल देते हैं। बारह पी और प्लस यहाँ पर हो जाएगा आपका चिल्ड्रन बदल रहे हैं, यहाँ पर कर देंगे तो चौबीस पी, चौबीस सी हो जाएगा, उसके बाद सोलह सी, क्योंकि एक पुरुष बराबर दो चिल्ड्रन है तो बारह दूनी चौबीस हो गया, गुणे पाँच इक्वल टू एक पुरुष बराबर दो चिल्ड्रन यानी सात दूनी चौदह हो जाएगा, चौदह सी प्लस दस सी और एक्स बाहर। फिर यहाँ पर जोड़ लेते हैं इसको, जोड़ेंगे तो हो जाएगा आपका तीस और चालीस, चालीस गुणे यहाँ पर सी रहेगा बाहर, दोनों ओर सी है कट जाएगा, इसलिए उसको नहीं लिख रहे हैं। और यहाँ पर जुड़ के हो जाएगा चौदह दस चौबीस गुणे एक्स। फिर यहाँ पर काट देते हैं इसको, छः चौक चौबीस, इसको पहले दो से काटते हैं, बारह, यहाँ पर बीस हो गया, उसके बाद फिर छः, ये आपका दस हो गया, फिर यहाँ पर इसको तीन और ये पाँच, फिर आपका गुणा हो जाएगा पचवा पच्चीस इक्वल टू यहाँ पर तीन यक्स, फिर यहाँ पर यक्स इक्वल टू हो जाएगा पच्चीस बटे तीन, तो तीन आठ चौबीस यानी आठ बट आठ सही एक बटा तीन दिन समय लगेगा। चलिए अपने सवाल देखते हैं इसके बाद। यदि दो पुरुष या चार महिलाएँ किसी का, किसी खेत को चालीस दिनों में काटती हैं तो सात पुरुष एवं छह महिलाएँ उसी खेत को कितने दिनों में काटेंगी? यहाँ पर क्वेश्चन में दिया है दो पुरुष या चार महिलाएँ, यानी दो पुरुष बराबर चार महिलाएँ, महिलाएँ को यम से दिखा रहे हैं, यानी एक पुरुष बराबर हो जाएगा आपका दो महिला। उसके बाद देखते हैं आगे क्या कह रहा है। किसी खेत को चालीस दिनों में काटती हैं तो सात पुरुष एवं छह महिलाएँ उसी खेत को कितने दिनों में काटेंगी? तो दो पुरुष गुणे चालीस इक्वल टू, चाहे तो आप दो पुरुष कर दीजिए, चाहे तो आप चार महिलाएँ गुणे चालीस कर दीजिए। तो यहाँ पर सात पी प्लस एवं एवं दिया है इसलिए जोड़ेंगे, अगर या दिया होता तो सात लिखते और या तो महिलाएँ छः महिलाएँ लिखते। एवं दिया है इसलिए दोनों को जोड़ के लिखना पड़ेगा।
गुड़े कितने दिन में, मान लेते हैं एक्स दिन में काटेंगे। अब यहाँ पर हम पुरुष को महिला में बदल देते हैं तो एक पुरुष बराबर दो महिला, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दो एम यहाँ पर लिखेंगे इक्वल टू सात, यहाँ पर डायरेक्ट गुणा कर देते हैं, सात दूनी चौदह हो जाएगा आपका, चौदह एम प्लस छः एम इंटू एक्स। उसके बाद यहाँ पर आप गुणा करेंगे, दो दूनी चार एम गुणे चालीस इक्वल टू जुड़ के बीस एम गुणे एक्स, एम दोनों ओर है कट जाएगा आपका, और बीस दूनी चालीस यानी चार दूनी आठ, आठ दिन यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन को एक बार दोबारा देख लेते हैं। यदि दो पुरुष या चार महिलाएं किसी खेत को चालीस दिनों में काटती हैं तो सात पुरुष एवं छह महिलाएं उसी खेत को कितने दिन में काटेंगी? तो यहाँ पर आपने एक माना था तो आठ दिन आ जाएगा आपका आंसर। चलिए अब नेक्स्ट टाइप का सवाल देखते हैं। चलिए अगला अगला टाइप देखते हैं, टाइप नंबर एट। क्वेश्चन है, ए एक दीवार तीस दिनों में बना सकता है जबकि बी अकेला उसे चालीस दिनों में बना सकता है। यदि वे दोनों मिलकर उसे बनाएं तो बनाएं और सात हज़ार का भुगतान प्राप्त करें तो उसमें बी का हिस्सा क्या होगा? बी का हिस्सा ज्ञात करना है। ए एक दीवार को तीस दिन में बना रहा है, बी बी अकेला चालीस दिन में बना रहा है। इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे 120, उसके बाद यहाँ पर भाग देंगे चार और यहाँ पर हो जाएगा आपका तीन। यह जो है तीन और चार ए और बी की कार्य क्षमता है, यानी कि इन इनका क्षमता का अनुपात चार अनुपाते तीन हो जाएगा। और ये दो इनको सात हज़ार रुपये का भुगतान मिल रहा है, ठीक। अनुपाती योग आपका सात हो जाएगा। हमें ज्ञात करना है बी का हिस्सा ज्ञात करना है, तो टोटल सात हज़ार पा रहे हैं। बी का हिस्सा ज्ञात करना है, यानी कि बी की यहाँ पर क्षमता तीन है, तीन ऊपर से गुणा कर देंगे, उसके बाद टोटल क्षमता से भाग दे देंगे तो बी का हिस्सा निकल आएगा, यानी कि आपका आ जाएगा तीन हजार रुपये।
आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इस, इसको एक बार दोबारा देख लेते हैं। यहाँ पर ए एक दीवार को तीस दिन में बना सकता है, जबकि बी अकेला उसे चालीस दिन में बना रहा है। यहाँ से आप ए और बी की कार्य क्षमता निकाल लीजिए, उसके बाद उसका टोटल योग सात हो जाएगा। यहाँ पर इनका कार्य क्षमता का अनुपात चार अनुपात तीन है और टोटल ये दोनों मिलकर कर रहे हैं तो सात हज़ार रुपये पा रहे हैं। उसके बाद बी का हिस्सा ज्ञात करना है तो बी की कार्य क्षमता ऊपर से गुणा हो जाएगा, उसके बाद टोटल कार्य क्षमता से भाग हो जाएगा तो बी का हिस्सा ज्ञात हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसके बाद एक धनराशि ए को 21 दिनों तक और बी को 28 दिनों तक मजदूरी देने के लिए पर्याप्त है। तदनुसार वही धनराशि दोनों को कितने दिनों तक मजदूरी देने के लिए पर्याप्त है। इस टाइप में एक धनराशि ए को 21 दिनों तक और बी को 28 दिनों तक, बी को 28 दिनों तक मजदूरी देने के लिए पर्याप्त है। यानी कि ए 21 दिनों तक किसी कार्य को कर रहा है और बी 28 दिनों तक किसी कार्य को कर रहा है। और ज्ञात करना है इसमें दोनों कितने दिनों तक कार्य को, कितने दिनों तक मजदूरी देने के लिए पर्याप्त है, वही धनराशि दोनों को कितने दिनों तक देने के लिए पर्याप्त है। तो यहाँ पर टोटल यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो चौरासी हो जाएगा, यानी कि टोटल कार्य आपका चौरासी हो जाएगा। फिर यहाँ पर एक दिन का कार्य निकालेंगे, चार आ जाएगा आपका, चौरासी में अट्ठाईस से भाग देंगे तीन आ जाएगा। यानी कि ए एक दिन में चार काम कर रहा है, बी एक दिन में तीन काम कर रहा है। टोटल काम चौरासी है। अगर जब दोनों मिलकर कार्य को कर करेंगे, यहाँ पर इन इन दोनों का एक दिन का कार्य हो जाएगा चार प्लस तीन, यानी कि चौरासी बटे सात, सात इक्यानवे सात, सात दूनी चौदह। यानी कि अगर दोनों मिलकर कार्य को करेंगे तो बारह दिन में कार्य को समाप्त कर देंगे। यानी कि वही धनराशि जब वे साथ काम करेंगे तो बारह दिनों, बारह दिन देने के लिए पर्याप्त है। तो आपका ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट टाइप सवाल देखेंगे। क्वेश्चन देखते हैं। ए और बी एक कार्य को ए और बी एक कार्य को सात सौ बीस रुपये में करने की जिम्मेवारी लेते हैं। ए अकेला इस कार्य को आठ दिनों में कर सकता है, बी अकेला इसे बारह दिनों में कर सकता है। सी की सहायता से वे इस काम को चार दिनों में पूरा कर लेते हैं। तो सी का हिस्सा कितने रुपए होगा? तो यहाँ पर दिया है, ए अकेले इस काम को आठ दिन में कर सकता है, बी अकेले इस काम को बारह दिन में, सी की सहायता से वे इस काम को चार दिनों में कर लेते हैं, यानी कि ए, बी और सी एक साथ काम कर रहे हैं, तब इस काम को चार दिन में समाप्त कर ले रहे हैं। तो इन सब का यहाँ पर एलसीएम हो जाएगा आपका चौबीस, और एक दिन का काम हो जाएगा यहाँ पर आठ तिरिक चौबीस, तीन, बारह दूनी चौबीस, दो, चार छंग चौबीस, छः। तो यहाँ पर इनकी एक कार्य क्षमता यहाँ पर आपका तीन आ गई और बी की कार्य क्षमता यहाँ पर दो है, यानी कि एक दिन का काम है ये। और यहाँ पर A B C, A B और सी का छः हो रहा है और यहाँ पर ए बी का मान रख दे रहे हैं तीन प्लस दो प्लस सी इक्वल टू छः। तो यहाँ पर आप घटा देंगे, छः में से पाँच गए एक, यानी कि सी की कार्य क्षमता यहाँ पर आपकी एक आ गई। सी का हिस्सा ज्ञात करना है हमें, सात सौ बीस रुपये में पूरे कार्य को करना है। ए और बी, ए और बी एक कार्य को सात सौ बीस रुपये में करने की जिम्मेदारी ले रहे हैं और वह अपने आप अपने साथ में सी को शामिल कर ले रहे हैं। तो सात सौ बीस रुपये में कार्य को करना है इनको। सी की कार्य क्षमता एक है, ऊपर एक गुणा करेंगे और नीचे टोटल कार्य क्षमता, टोटल कार्य क्षमता यहाँ पर आपकी तीन प्लस दो प्लस एक, यानी कि सात सौ बीस गुणे एक बटे छः। तो यहाँ पर आपका बारह छंग बहत्तर हो जाएगा, यानी छः यहाँ छः से काटेंगे तो एक सौ बीस आ जाएगा ऊपर, एक सौ बीस रुपये। तो सी का हिस्सा आपका आ गया एक सौ बीस रुपये, आपका ए ऑप्शन सही हो गया। चलिए अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यह नए टाइप का सवाल है, टाइप नंबर नाइन देखेंगे। एक छात्रावास में 120 छात्र हैं और खाद्य सामग्री 45 दिनों के लिए है। यदि उस छात्रावास में 30 छात्र नए और आ जाएं तो वही खाद्य सामग्री कितने दिनों में समाप्त हो जाएगी? कोई छात्रावास है, उसमें 120 छात्र हैं और खाद्य सामग्री 45 दिनों के लिए है, 45 गुणा कर देंगे। उसके बाद यदि उस छात्रावास में 30 छात्र नए आ जा रहे हैं, यानी कि 120 प्लस 30 उसके बाद फिर वही खाद्य सामग्री कितने दिनों में समाप्त हो जाएगी? मान लेते हैं यक्स दिनों में समाप्त हो जाएगी। यहाँ पर आपका 120 गुणे पैंतालीस इक्वल टू यहाँ पर 150 गुणे एक्स। यहाँ पर जो फार्मूला लग रहा है वह लग रहा है आपका M one D one T one और E one equal upon W one और M two D two T two E two upon W two वाला फार्मूला लग रहा है यहाँ पर। एम का मतलब यहाँ पर मैन आदमी और डी का मतलब डे दिन। तो यहाँ पर इसको हल्का ले रहे हैं 120 यहाँ पर कट जाएगा आपका बारह गुणे पैंतालीस पंद्रह गुणे एक्स, पंद्रह तीन पैंतालीस यानी कि बारह तीन छत्तीस, छत्तीस दिन। तीस छात्र नए आ जाने के बाद वह सामग्री छत्तीस दिन चलेगी। आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों आज क्लास यहीं तक रखते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।